हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं, ज़्यादा नहीं, दो से तीन ही कंपनीज को हम लोग स्टडी करने की कोशिश करेंगे। एंड इन कंपनीज की खासियत ये है दोस्तों कि ये हम लोगों को अच्छे खासे डिस्काउंट के ऊपर चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। मतलब जब ये कंपनी एकदम रॉकेट की तरह यहाँ पे भागती है, आपको पता ही है, तो हर किसी को अच्छा लगता है स्टॉक। एंड जैसे ही स्टॉक वो गिर जाता है तो फिर वो ख़राब लगने लग जाता है, ठीक है। सो हम लोगों ने ये चेक करना होता है कि गिरावट के पीछे का रीज़न क्या है। अगर आपको लगता है कि रीज़न एकदम नॉर्मल है, जैसे कि शेयर मार्केट में स्टॉक भागता है वैसे ही गिरता है, एंड बहुत अच्छे तेज़ी के बाद कभी ना कभी करेक्शन आ ही जाता है। सो अगर नॉर्मल गिरावट रहती है तो आप चाहो तो स्टॉक को एज ए इन्वेस्टमेंट के लिए भी कंसिडर वहाँ पे कर सकते हो। तो ऐसे दो से तीन कंपनियाँ मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। अगर आपको लगता है कि हाँ ये कंपनी अच्छी लगती है आपको, तो फिर आप इनके बारे में इन्वेस्टमेंट के हिसाब से विचार कर सकते हो। हाँ, डिस्क्लेमर क्लियर कट है कि यस ये कंपनियां मेरे पास भी है, अभी की बात नहीं है, बहुत पुराने समय से यहाँ पे है, तो ये डिस्क्लेमर लेके भी चल लेना। तो चलिए, पहले कंपनी दोस्तों कोई रॉकेट साइंस का ज़रूरत नहीं है, जुबिलैंट फूड वर्क्स। यस दोस्तों, क्यू एस आर कंपनीज की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो उसमें ये कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देती है। अभी तो ये पुराने वीडियोस अगर आप मेरे देखेंगे तो वहाँ पे प्राइस ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि उसके बाद कॉर्पोरेट एक्शन होते हुए देखने को मिला है, बोनस स्प्लिट की बात करें तो, ठीक है, इसलिए कंपनी नीचे देखने को मिल रही है। सो ओवरऑल अगर देखा गया जुबिलैंट फूड वर्क क्या खराब कंपनी है तो नहीं। डोमिनोज पिज़्ज़ा आप सभी लोगों को पता ही है, लगातार डिमांड बढ़ते हुए देखने को मिलता है। एंड इंडिया का पॉपुलेशन जिस हिसाब से है वहाँ पे अगर देखा गया तो इस कंपनी से रिलेटेड जो डिमांड रहेंगे वो आते जाते यहाँ पे रहते ही रहेंगे, ठीक है। हाँ, इसमें अगर देखा गया तो एक ड्रॉबैक वाला पॉइंट कौन सा है, मतलब ड्रॉबैक वाला मतलब इसका अर्थ ये नहीं थी कि कंपनी खराब होती है। हाँ, इसका थोड़ा वैल्यूएशन प्रीमियम के ऊपर हम लोग को चलते हुए देखने को मिल जाते हैं। पी की बात करें तो 130 का पी ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल जाता है। अभी पी नीचे आने के लिए क्या करना पड़ेगा कंपनी को? यस, कंपनी को अपना बिजनेस ज़बरदस्त चलाना पड़ेगा, रेवेन्यू रॉकेट की तरह चलाने पड़ेंगे। अगर कंपनी का धंधा ज़्यादा होता है, पिज़्ज़ा अगर वो ज़्यादा बेच पाए, रेवेन्यू अगर बढ़ पाया तो ऑटोमेटिकली कंपनी का प्रॉफिट भी बढ़ना शुरू हो जाएगा। प्रॉफिट बढ़ेगा, अर्निंग्स बढ़ेंगे, ईपीएस बढ़ेगा, तो पी रेशियो भी हम लोग को कूल ऑफ होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो अगर इस हिसाब से अगर देखा गया तो आप चाहो तो जुबिलैंट फूडवर्क को ज़रूर अपने रडार के ऊपर रख सकते हो। सो जब तक महंगाई है तब से देखा गया तो थोड़ा बहुत टेंशन तो इनके ऊपर रहेगा, बट ये चीज़ें मैक्रो इकोनॉमिक्स का पार्ट है। महंगाई आज है, कल कम हो जाएगी, फिर वापस बढ़ना स्टार्ट यहाँ पे हो जाएगी, फिर कम हो जाएगी, तो ये चलता रहता है। तो उस हिसाब से आप चाहो तो जुबिलैंट फूडवर्क को स्टडी कर सकते हो। बैलेंस शीट के हिसाब से कंपनी के रिजर्व देख सकते हो, ग्यारह सौ, हज़ार, तेरह सौ, उन्नीस सौ, दो हज़ार के अच्छे खासे रिजर्व, ऑब्वियसली करोड़ की बात हो रही है। देन लॉन्ग टर्म बोरिंग की बात करें जीरो, शॉर्ट टर्म बोरिंग की बात करें तो जीरो, मतलब डेट फ्री कंपनी है, अच्छी बात है। And cash and cash equivalent की बात करें तो टू थर्टी थ्री सी आर का कैश भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो बैलेंस शीट अगर हम लोग यहाँ पे एक मिड साइज की कंपनी के लिए जितनी बैलेंस शीट होनी चाहिए वैसे बैलेंस शीट देखने को मिल जाती है। प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो चालीस परसेंट प्रमोटर के पास है, बचा कितना रफली साठ, तो उसमें से भी पच्चीस परसेंट एफ आई एस, लगभग इक्कीस बाईस परसेंट डी एस, गवर्नमेंट ना के बराबर ही है। एंड पब्लिक की बात करें तो दस परसेंट, तो पब्लिक इसमें ज़्यादा हम लोग को वैसे भी देखने को मिल नहीं जाती है। सो ओवरऑल देखा गया तो आप चाहो तो इस कंपनी को कंसिडर यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। कंपनियाँ खराब नहीं होते, प्लस माइनस हमेशा ये चलता रहता है। सेकंड कंपनी की बात करेंगे दोस्तों, इसका नाम है Muthoot finance. Yes, Muthoot finance की बात करें तो ये भी शानदार कंपनी, अच्छा परफॉर्मेंस देती है। देखिए गिरावट तो होती ही होती है, अगर आप टॉप लेवल से कैलकुलेट करोगे तो बीच में स्टॉक लगभग लगभग आप कह सकते हो 30-40 परसेंट नीचे था। फिर उसके बाद हम कह सकते हैं अभी निचले स्तर से बहुत कुछ हद तक अच्छी रिकवरी भी होते हुए देखने को मिली है। तो ये चलता रहता है, एक कॉमन सेंस वाली बात है, जो स्टॉक जितना अच्छा खासा भागा जाता है, ठीक है, उसके बाद उसका जो प्रॉफिट बुकिंग का समय रहता है वो बहुत ही लंबे अवधि का हम लोग को देखने को मिल जाता है। तो ये भी पॉइंट हम लोग को निवेश करने से पहले अच्छी तरीके से यहाँ पे विचार करना चाहिए। हाँ, ये कंपनी की अच्छी बात यह है कि इसका वैल्यूएशन भी अट्रैक्टिव है। पी भी देखेंगे तो तेरह के पी के आसपास देखने को मिल जाता है। पचास हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। एंड ओवरऑल अगर कंपनी के परफॉर्मेंस की बात करें तो वो भी शानदार नज़र आ जाता है। प्रमोटर की होल्डिंग की बात करें तो 73 परसेंट प्रमोटर के पास है। एफ की बात करें तो आठ से नौ परसेंट, डी की बात करें तो लगभग पौने चौदह परसेंट, पब्लिक की बात करें तो ना के बराबर। सो इससे रिलेटेड इसीलिए ज़्यादा सवाल आते भी नहीं है। आप देख सकते हैं पब्लिक की हिस्सेदारी किसने है, केवल सवा चार परसेंट के आसपास। सो ओवरऑल अगर देखा गया गोल्ड लोन में ये कमाल का परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखाती है कंपनी। सो अगर आप चाहो तो इसको भी अच्छी तरीके से स्टडी यहाँ पे कर सकते हो, वैल्यूएशन के हिसाब से भी एंड ओवरऑल परफॉर्मेंस के भी हिसाब से भी। तो ये कंपनी का जो योगदान है वो बहुत ही शानदार देखने को मिल रहा है। तो ठीक है दोस्तों, दो कंपनियां हो चुकी है। पहले तो जुबिलेंट फूड वर्क्स था, सेकंड मुथूट फाइनेंस, तीसरी कंपनी दोस्तों द इन्फोसिस. यस, बहुत ही कमाल की कंपनी, शानदार कंपनी है। हाँ, गिरावट तो ज़रूर यहाँ पे होती है, आप यहाँ पे देख सकते हो टॉप लेवल से कंपनियां, इन्फोसिस जैसी कंपनियां बहुत ही ऐसा रेयरली गिरती है। एंड अगर इन्फोसिस अगर 30-40 परसेंट डाउन है तो डेफिनेटली इंटायर सेक्टर में भी हम लोग को इस प्रकार का गिरावट देखने को मिल सकता है। हाँ, इसके बीच में भी पहले ये 30-40 परसेंट डाउन हुआ था, बट वो इंटरनल इशू था, बट अच्छी तरीके से मैनेजमेंट ने उस चीज़ों को हैंडल किया, क्योंकि देखा गया तो फेक एलिगेशंस लगाकर स्टॉक को ख़त्म करने की कोशिश की गई थी एंड बाद में इन्वेस्टिगेशन में कुछ भी यहाँ पे पाया नहीं गया। सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ने तक क्लीन चिट यहाँ पे दे दी एंड उसके बाद तो कोविड के बीच में भी स्टॉक रॉकेट बन गया। उसके बाद वापस स्टॉक सेम उसी तरीके से नीचे आते हुए देखने को मिल रहा है, बट इस वक्त का जो रीज़न है वो अलग है, वो है एंटायर सेक्टर में ही जो सुस्ती हम लोग को चलते हुए देखने को मिल रही है, जिसके चलते स्टॉक ज़्यादा भागते हुए देखने को नहीं मिल रहे हैं। तो इसी चीज़ के चलते गिरावट देखने को मिल रही है। तो इसमें टीसीएस भी आ गया, एचसीएल टेक आ गया, टेक महिंद्रा आ गया, विप्रो आ गया, एल एन टी इन्फोटेक माइंडट्री आ गया, तो इन्फोसिस भी आ गया। सो देखा गया तो क्या कंपनी खराब है? बिल्कुल भी नहीं, बहुत अच्छा खासा करेक्शन के ऊपर ये स्टॉक आपको यहाँ पे मिल रहा है। चाहो तो आप इसके बारे में विचार कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे जाओगे तो आपका जो एक्सपेक्टेशन होना चाहिए वो होना चाहिए यस डबल, बट कब तक? पाँच साल। यस, अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि पाँच दिन, एक साल, दो साल में डबल करके दे दे, मार्केट में होने के लिए कुछ भी हो सकता है, ठीक है। बुल रन आता है तो पाँच साल में क्या, दो दो तीन तीन साल में पैसा डबल हो जाता है। बट एक एवरेज परफॉर्मेंस की बात करें जिसमें ये सब कुछ मिर्च मसाला अगर हम लोग पकड़ ले, कौन सा कोविड भी हो गया, उसके पहले साइडवेज पैटर्न भी हो गया, फिर बुल रन भी हो गया, फिर उसके बाद वापस रशिया यूक्रेन वॉर के चलते गिरावट हो गई, ये हो गया वो हो गया, अमेरिका में रिसेशन, ये सब कुछ पकड़ने के बाद भी एवरेज रिटर्न जितना देना चाहिए उतना कंपनी ने दे दिया है पाँच साल में डबल के हिसाब से। अगर आपको उससे भी ज़्यादा रिटर्न चाहिए तो फिर आपको mid cap, small cap, टाइप की कंपनीज में यहाँ पे जाना पड़ेगा। एंड वहाँ पे तो आपको पता ही है वॉलेटिलिटी कितनी एक्सट्रीम देखने को मिल जाती है। तो इन्फोसिस की बात करें, कमाल की कंपनी है, शानदार कंपनी है। अभी इनके रिजर्व्स के बारे में क्या बोले, लगभग सिक्सटी फाइव थाउजेंड करोड़ के सिर्फ रिजर्व्स पड़े हैं। मतलब इतने साइज़ की तो मतलब बोलते हैं ना कंपनियाँ, मतलब अगर कोई होगी सिक्सटी फाइव थाउजेंड करोड़ के मार्केट कैप वाली कंपनी, मतलब वो कितनी बड़ी, इनके पास तो सिर्फ उतने रिजर्व्स पड़े हुए हैं, ठीक है। तो जितना ज़्यादा रिजर्व उतना ज़्यादा बोनस SPLIT के चांसेस बढ़ते हैं। बट देखा गया तो bonus SPLIT के लिए निवेश नहीं करना होता है, बाकी कैपिटल गेन इंपॉर्टेंट होता है। Long term borrowing zero, short term borrowing zero, इतना पैसा है कंपनी के पास। And cash and cash equivalent भी अगर हम लोग चेक करेंगे तो वो भी लगभग लगभग हम लोग को पहले तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा देखने को मिलता था बारह तेरह हज़ार करोड़ के आसपास, अभी छः हज़ार करोड़ के आसपास, ठीक है। तो ये बायबैक चीज़ें जैसी यहाँ पे चलती रहती है, तो इसी चीज़ के चलते बहुत कैश है इनके पास। मतलब देखा गया तो कल ये बैंक भी खोल दे, इतना मस्त पैसा इनके पास हम लोग को देखने को मिल जाता है। एंड ऊपर से आईटी सॉफ्टवेयर वाली कंपनियाँ हैं, तो ज़्यादा कोई कैपेक्स करने की भी ज़रूरत यहाँ पे होती नहीं है। तो इसलिए धमाकेदार परफॉर्मेंस इन्फोसिस का यहाँ पे चलता रहता है। हाँ, इससे रिलेटेड जब भी हम लोग बात करते हैं तो शेयर होल्डिंग पैटर्न को लेकर सवाल आते ही है, सर इतना कम share holding pattern promoter, yes बहुत कम है, क्योंकि ज़्यादा फंड रेजिंग करने के लिए चीज़ें करनी पड़ती है। बट साइमल्टेनियसली अगर हम लोग देखेंगे तो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर दबाकर माल यहाँ पे लेकर बैठे हुए हैं 34 एंड 33 परसेंट। इनफैक्ट अगर देखा गया ये 14 परसेंट भी अगर प्रमोटर निकाल दे तो इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर ज़रूर उसको खरीदने के लिए रेडी भी रह जाएंगे। तो कंपनी बहुत कमाल की है दोस्तों, सरकार खुद इनको कॉन्ट्रैक्ट देती रहती है, आपको पता ही है। पब्लिक की अगर हम लोग बात करें तो सोलह साढ़े सोलह परसेंट की होल्डिंग पब्लिक की भी देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो अगर देखा गया तो इन्फोसिस भी बहुत ही कमाल की कंपनी है। एंड इंटायर आईटी सेक्टर में जिस प्रकार का गिरावट देखने को मिला है उस हिसाब से ये स्टॉक आपको डिस्काउंट के ऊपर यहाँ पे मिल रहा है, वरना देखा गया तो ये खुद से ऐसे नीचे आते हुए यूजुअली देखने को नहीं मिलते। तो आप चाहो तो इन्फोसिस के बारे में भी विचार कर सकते हो। बट अगर कोई ये कहेगा कि सर हमें ऐसे ही बड़ी साइज़ की यहाँ पे कंपनी चाहिए, बट थोड़ा थोड़ा अगर स्पीड अगर अच्छा होगा, ठीक है, लार्ज कैप कंपनी के हिसाब से आईटी से रिलेटेड, तो इसके ऊपर मैं ऑलरेडी यहाँ पे वीडियो बना चुका हूँ, तो उसके लिए फिर आप एल एन टी इन्फोटेक माइंडट्री को थोड़ा कंसिडर कर सकते हो। हाँ, देखा गया तो इन्फोसिस से थोड़े ज़्यादा स्पीड स्पीडी टाइप के रिटर्न ये यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। तो ये भी पॉइंट आप लोग चाहो तो कंसिडर यहाँ पे कर सकते हो। ऑलरेडी इसके ऊपर मल्टीपल वीडियोस आ चुके हैं, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी देखेंगे पोस्ट मर्जर का अच्छा ही फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड बाकी अगर देखा गया कंपनी की बैलेंस शीट, डेट फ्री कंपनी ये भी, प्रमोटर होल्डिंग भी साठ सत्तर परसेंट इन्हीं के पास है, मतलब प्रमोटर के पास है। एफ I S D S की बात करें तो बारह और आठ बीस परसेंट से भी ज़्यादा इंस्टीट्यूशंस लेकर यहाँ पे बैठे हुए हैं। एंड पब्लिक की बात करें तो दस परसेंट होल्डिंग देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो डेफिनेटली आप चाहो तो एल एन टी इन्फोटेक माइंडट्री इस कंपनी को भी ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं, बहुत ही शानदार कंपनी है। देखिए प्रॉब्लम क्या होता है कि ये कंपनियाँ आज नीचे आप लोगों को मिल रही है, ठीक है, जिस दिन यहाँ पे तेज़ी हो जाएगी ना तो फिर पूरी दुनिया यहाँ पे खरीदने के लिए आ जाएगी, ठीक है। तो इसलिए अगर खरीदना है तो पहले आप इसके बारे में यहाँ पे विचार करो। देखिए ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, खरीदना है नहीं खरीदना है वो आपकी चॉइस यहाँ पे होनी चाहिए, बट इतना मैं कह सकता हूँ कि ये कंपनियाँ दमदार है और ये फेज से हर किसी कंपनी को गुजरना पड़ता है, ठीक है। अभी आईटी चल रहा है, केमिकल भी नीचे आ गया, ठीक है, फार्मा भी नीचे है, ऑटो 2018 में नीचे था, आज ऑटो 2018 में ऊपर, 2023 में ऊपर है, ठीक है। ऑटो एंसिलरी उसके चलते नीचे था, ऑटो एंसिलरी भी बहुत अच्छा कर रहा है। तो ये चक्र चलता रहता है। अभी फाइनेंस इतना ठीक नहीं कर रहा है, कोई बात नहीं, फाइनेंस भी चल जाएगा, ये चलता रहता है साइकिल, ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। इसलिए बोला जाता है अगर आप मार्केट में आते हो तो थोड़ा लॉन्ग टर्म के लिए आ जाइए, क्योंकि शॉर्ट टर्म में तो कितनी सारी चीज़ें इधर उधर की चलती रहती है। सो ठीक है, जितने इंपॉर्टेंट स्टॉक्स थे जो डिस्काउंट के ऊपर यहाँ पे मिल रहे हैं एंड फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, वो मैंने आप लोगों के सामने रख दी है। सो आप चाहो तो फर्दर इनको स्टडी कर सकते हो। एंड उसी के साथ साथ वीडियो तो खत्म हो चुका है, free stock market classes, yes इस चैनल के ऊपर भी ज़रूर विजिट चाहो तो कर सकते हो। एंड जो वीडियो अभी अपलोड हुआ है, ठीक है, मतलब आज ही के दिन, उसको ज़रूर देख लेना। शेयर मार्केट में पैसा अगर आपको कई गुना बढ़ाना है तो उससे रिलेटेड पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको यहाँ पे बताए हैं, प्रैक्टिकल पॉइंट्स बताए, तो इस वीडियो को देख लेना, लिंक ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर भी कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।